गाइस मैं हूँ आपका दोस्त द प्रीचिंग गाइस अपने बीटल को देखा ही होगा। बीटल में बहुत सारा प्रभेद है। आपको हरक्यूलस बीटल पता होगा, नहीं तो डंग बीटल पता होगा। आपको सिर्फ़ बहुत कम बीटल पता होता है। पर आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ रेन बीटल। हाँ गाइस, रेन बीटल। ये बीटल बहुत लोगों को पता नहीं है और ये बहुत ताकतवर भी होता है। बीटल्स इंडिया के वेस्टर्न घाट्स में पाए जाते हैं और ये बहुत ताकतवर होता है। बीटल्स सभी सीज़न में जी सकते हैं, समर हो, विंटर हो, रेनी सीज़न हो, सभी सीज़न में ये बीटल जी सकते हैं। गाइस, इस वीडियो का एंड में हम रेन बीटल का स्ट्रेंथ टेस्ट भी करेंगे और ध्यान रखेंगे कि रेन बीटल को कोई चोट ना लगे। अक्सर ये रेन बीटल छोटे होता है और आज मैं आपको एक बहुत बड़ा रेन बीटल दिखाने वाला हूँ। और कितना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा या फिर इतना बड़ा होगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, यही हो रेन बीटल है। देखिए किस तरह से चमक रहा है। देखिए ये कितना बड़ा है। इसका साइज़ कंपेयर कर सकते हैं। देखिए ये कितना बड़ा है। देखिए ये किस तरह से है। देखिए कितना स्पीड चलता है। देखिए ये किस तरह का है। और इसका सर देखिए अब अब इसका सर देखिए, ये हरक्यूलस बीटल और स्टंग बीटल से बिल्कुल अलग है। ये आधा गोल सा सर है और दो इसका एंटीना है। इसको देखिए ये किस तरह से है। देखिए ये देखिए ये इसका उल्टा हिस्सा है। देखिए ये किस तरह से का है। देखिए इसके बाल है और ये किस तरह सा है। अब ये जो ये बड़े बड़े पैर देख रहे हैं ना, इसका आगे वाला पैर है जो बहुत शार्प होता है और बहुत मजबूत होता है। और ये पीछे वाला हिस्सा है देखिए, और ये देखिए इसका आगे वाला हिस्सा है। ये देखिए इसका कितने सारे बाल है। और आप अच्छे तरह से देखें तो इसका गर्दन के जगह में जो वाइट वाइट दिख रहे हैं ना, ये इसका बच्चे हैं। देखिए किस तरह से है। तो गाइस अब ये दिख रहे हैं ना, एक छोटा सा कीड़ा जो मेरे हाथ में जा रहा है। देखिए यही उस बीटल का बच्चा है। ये छोटा कीड़ा बड़ा होकर इतना बड़ा बीटल बनेगा। देखिए ये कितना छोटा है और ये ठीक से दिख भी नहीं रहा है। गाइस अब होगा इसका स्ट्रेंथ टेस्ट। इस टेस्ट में इसको कोई नुकसान नहीं होगा। चलिए देखते हैं इसका स्ट्रेंथ कितना है और ये क्या क्या करता है। देखिए एक प्लास्टिक का बॉल है, इसमें मैं इस बीटल को डाल के देखूँगा इसका स्ट्रेंथ कितना होगा। ये रहा हमारा बीटल। देखिए अब मैं इसको कवर कर चुका हूँ। अब देखते हैं इसका स्ट्रेंथ कितना होगा। मैं इस बॉल को छोड़ देता हूँ, ये कितना दूर तक जा पाएगा देखते हैं। देखिए ये चलना शुरू कर दिया है और ये बहुत आराम से जा रहा है और इससे इस बीटल को कोई नुकसान भी नहीं होगा। देखिए ये इस बॉल को कितने आराम से ले जा रहा है। इस टेस्ट में तो बीटल आराम से पार कर दिया। देखिए ये बहुत आसानी से आगे जा रहा है। अब होगा रियल टेस्ट। मैं इस प्लास्टिक पेपर में उस बीटल को डाल दूंगा। क्या वो बीटल इसको फाड़ कर बाहर आ पाएगा या फिर नहीं। चलिए ये टेस्ट भी हो जाए। पिछले टेस्ट में तो बीटल पास हो गया था, तो चलिए इसको भी देख लेता है। मैंने इस बीटल को प्लास्टिक पेपर में डाल दिया है। अब बीटल बाहर आने के पूरा प्रयत्न कर रहा है। क्या इस पेपर को फाड़ पाएगा? देखिए ये अपने शार्प हाथों से उस प्लास्टिक को फाड़ने का पूरा प्रयत्न कर रहा है। देखिए वो अपना सिर का भी यूज़ कर रहा है। देखिए ये कितना जल्दी जल्दी अपना हाथ तेज से घुमा रहा है। इस देखिए ये किस तरह से उसको फाड़ने का कोशिश कर रहा है। ये बहुत मोटा प्लास्टिक है, इसलिए ये थोड़ा देर लगेगा। अगर ये थिन प्लास्टिक हुआ तो ये आसानी से एक दो छोटों में इसको प्लास्टिक को तोड़ सकता था। बस देखिए अभी बीटल इस प्लास्टिक को तोड़ चुका है। ये बहुत थिक प्लास्टिक था, फिर भी बीटल ने अपने हाथों से ही इसको तोड़ दिया है। देखिए अभी थोड़ा थोड़ा बाहर आ रहा है, अभी पूरा बाहर आ रहा है। देखिए ये पूरा अब बाहर आ चुका है। इस rain beetle का स्ट्रेंथ टेस्ट भी हो चुका है और दोनों टेस्ट में ये पास हो चुका है। देखिए अब ये अपने मंजिल पे जा रहा है। अब इसके बाद मैं इसको छोड़ दूंगा। बिल्कुल ठीक है और देखिए इसको कोई इंजरी नहीं हुआ। आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, कुछ नया सीखने के लिए भी मिला होगा और rain beetle का ताकत का अंदाज़ा भी लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल the preaching guys को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को देखते रहिए। कि-, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।